तो अगर आप 30 दार से लेके 35 दार के रिंज में ऐसा कोई लैप्टाब डून रहो जहां पर आपको जो है अकोडिंग करनी है या फिर वहां पर आपको जो है और या फिर आप जो उसको ऑफिस वर्क के लिए या फिर Microsoft Excel बगरा के लिए यहां पर यूज करना चाहते हो और यह सारे चीज करना चाहते हो वह भी 30 दार से लेके 35 के रेंज में रहती हुए यहां पर आपको इसी बजेट रेंज में रहती हुए एक अच्छा खासा लोगस बिच है उस लैप्टाप में ताकि आप इसको बिना जीजक के कॉलेज में या फिर अपने आफिस में ले जा सकते ह यह इन वाट सब्सक्वाइब गे लाट सब्सक्वाइब लाट सब्सक्राइब यहां अच्छा लीया यह वाचिंग मेने चाथिपस अधिस थास लेव भी 15 X5-5 Z लाट सकारी सबसे बहले प्राइसिंग की बात करते हैं यह लैपटॉप आपको आमाजन में देखने हो मिल जाएगा अराउंड 34,000 से लेकर 35,000 के रेंज में बच सेल के दौरान आप इसको पिक कर सकते हो अराउंड 31,000 रुपीज में इन दी अगर आपको यह लैपटॉप पसंद आ जाता है तो बेस्ट बाइलिंग काप को नीचे देखने हो मिल जाएगा वहां से आप इस लैपटॉप को पचीस कर सकते हो और हमारे चैनल को सपोर्ट कर सकते हो स्पेक्स की बाद करते हो इस लैपटॉप में आपको मिल जाता है राइजन 5 2500 और साथ साथ इसमें दिया गया है वेगा 8 का ग्राफिक्स जो की कैजूल गेमिंग के लिए या फिर बिगेनर्स के लिए काफी सही हो सकता है और अगर आपको इसका गेमिंग रिवीव देखनी है तो आप मेरे को कॉमन सेक्शन में जरूर बता सकते हो एंडराइम इसमें आपको दो वेरियंट देखने में मिल जाएगा एक में 8G भी आता है और यह वाल जो वेरियंट है यह 8G वाला वेरियंट है जिसको आप एक्सपैंड कर सकते हो अपको 16GB तक एक दूसरा 8GB स्टिक एड़ करके SSD की बात करते हैं इसमें SSD नहीं दिया गया है बट इसमें एक M.2 का स्लॉट अवेलेवल है जिसमें आप बात में जाके M.2 SSD लगा सकते हो और वो SSD का मज़ा है वो आप बात में जाके उठा सकते हो और इसमें आपको 1Tv hard drive मिल जाता है जो की रन करता है 5400 RPM में इसमें Wi-Fi Bluetooth दोनों ही inbuilt मिल जाता है आपको और Wi-Fi में dual band का support भी दिया गया है तो अगर आपको 5Gb Wi-Fi का जरूरत है तो वो भी आपको इसमें मिल जाता है तो यहां पर अगर आप AutoCAD, 3ds Max या फिर normal coding, थोड़ा बहुत video editing, gaming इस laptop में करना चाते हो तो आप कर सकते हो परसनली मेरा फ्रेंड इसमें AutoCAD 3ds Max लाता है और इसको जादा कुछ दिक्कत नहीं आए यह सारे softwares को अभी तक run करने में हाला कि यह सारे softwares वो काफी heavy softwares है फिर भी यह सारे softwares अब थोड़ा बहुत compromisations के साथ इस laptop में चला सकते हो बात करते हैं build quality और design की तो यह laptop का डिजाइन जो काफी minimal है और काफी attracting look के साथ आता है यह वाला laptop और यह उन लोग के लिए काफी अच्छा रहने वाला है जो लोग college projects के लिए या फिर कोई official works के लिए कोई अच्छा minimal design का laptop ढूण रहे हो इसका design काफी हद तक Macbook जैसा है क्योंकि यह silver color में आता है प्लस इसका बैजल से वह काफी thin दिया गया है जो कि इस laptop को और भी अच्छा look provide करता है सामने screen के नीची आपको एक Asus का logo दिया गया और screen के ऊपर के side में यहाँ आपको एक standard quality का VGA webcam दिया गया है जिसका quality के बारे में हम लोग बात नहीं करने वाले क्योंकि I hope कि आप लोग को पता है कि एक budget laptop का webcam कैसा होता है laptop के पीछी के तरफ आपको brush aluminum design देखने को मिल जाता है जो कि देखने में काफी हद तक premium लगता है प्लस यहाँ पर आपको एक और Asus का logo देखने हो मिल जाता है जो कि shiny है definitely looks good here इस laptop का corners काफी round is दिया गया है जिसके वैसे आपको इसको hold करने में काफी जादा comfortable feel होगा but if you like sharp corners तो फिर यह एक negative point है आपके लिए और इसका screen है वह काफी slim है सिर्फ screen ही नहीं पूरा का पूरा laptop जाए बहुत ही तादा slim है इस वाई से यह वाला laptop आपको एक बहुत ही बढ़िया and modern look provide करता है इस laptop का left side में आपको इसका charging port, ethernet port, standard HDMI port, USB 3.0 Type-A का port और USB 3.0 Type-C का port देखने में मिल जाते है और इसका opposite side में आपको कुछ diagnostic LEDs, SD card slot, a combined 3.5mm headphone jack और दो USB 2.0 का port देखने को मिल जाता है और बात करें cooling and air ventilation की तो वह जो है laptop के पीछी के तरफ दिया गया है और मेरे साब से यही सबसे best position है air ventilation के लिए इसका weight के बात करते हैं यह only 1.6 kg का laptop है और यह only 18.9 mm थिक है तो D2D usage में and carrying में आपको कोई भी दिक्कत नहीं आने वाला है इस laptop के साथ बात करते है build quality and build material की तो यह ला laptop पूरा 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 प्लास्टिक बिल्ट के साथ आता है although front side में आपको brushed aluminium sheet दिया गया है ताकि long term में इस laptop के front side में कोई scratches ना है तो overall इस price range में this was expected अभी बात करते है इसका display के बारे में तो इसमें आपको मिल जाते है 15.6 inch full HD 1925 1080p का display बट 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 यह एक TN panel के साथा है so the colors are not that good as you should expect with this laptop यहाँ पर जो colors है वो थोड़ा बहुत washed out लगते कभी कबार तो यहाँ पर यह बात भी आपको ध्यान में रखने है and talking about the viewing angles, viewing angles इसमें काफी खराब है तो अगर आपको perfect viewing experience चीए तो आपको एकदम center से इसको use करना पड़ेगा थोड़ा से ऊपर नीची आप साइड में जाओगा तो इसका जो colors है वो फेड हो लगता है but casual users के लिए या पिर casual gaming के लिए इसको use करी सकते हो और अगर आप इसका display से satisfied नहीं हो तो आप HDMI के जरी आप external display भी लगा सकते है but one thing to notice that serious color correction और color grading cannot be done with this type of screen बात करें इसका keyboard की तो बाकी laptop की तरह यह एक 60% keyboard layout के साथ आता है और बाकी laptop की तरह इसमें भी आपको चिकलक keyboard के use किया गया है बात यह जो keys है यह backlight नहीं है तो आप इसका अंदरे में यह फिर dark में use नहीं कर सकते हो और actual सचा ही की बात करते हो इस keyboard इमने थोड़ा सा flex मैंने नोटीस कर रहा है यूज करते चाइम nothing serious though but मैंने casual informations के लिए मैंने आपको यह पहले ही बता दिया इसके keys जो है काफी tactile एक membrane keyboard होते हुए भी और इसके साथ मेरा typing experience रहा है वो बहुत ही बढ़िया रहा और आपका typing experience होने वाला है वो भी I think बहुत ही बढ़िया रहने वाला है इस keyboard के साथ इस keyboard में यहां पे आपको एक dedicated Fn की दिए जाते है F1 से लेके F12 तक के shortcuts को यूज करने के लिए और इस keyboard का एक और चीज मुझे बहुत ही बढ़िया लगा है जो कि इसका जो power button है उसमें एक छोटा सा white LED भी दिया गया है जिससे थोड़ा बहुत और भी professional and premium look आते है इस laptop में और इस laptop का mouse trackpad की वाद के लिए तो इसका trackpad भी काफ़ी साथ responsive है बट using a time इसमें भी मैंने थोड़ा बहुत flex notice कर रहे है जो कि इसका plastic build के वैसे आता है Keyboard के चीक उपर यहां पी दिया गया है 18W का two stereo speakers जिसको Asus कहता है Sonic Master और यहां उसका branding भी किया गया है जिसका output उतना अच्छा नहीं है जितना आप सोच रहे हो तो definitely consider buying some good USB speakers for this laptop बात करते हैं इसका gaming experience के तो मैंने इस laptop के साथ Vega 8 graphics के साथ obviously मैंने कहीं सारे यहां पर games run किया है जैसे कि GTA 5 या फिर बैटल फिल फोर और मुझे मुझे 25 तो 30 पिस constant मिल जा था एकदम low settings में obviously यह वेगा 8 के graphics है यहां पर आपको low प्रेस पर यहां पर खेलना पड़ेगा तो मुझे जो constant 25 तो 30 पिस मिल जा था अल्मोस सारे के सारे games में और यहां पर आप देखी सकते हो मैंने यह सारे games ट्राइक किया था बट यहां पर अगर आपको डेरिकरेट एक gaming review चीस laptop का तो आप मेरे को comment section में बोली सकते हो और मैं ट्राइक करूंगा एकदम जल से जल यहां पर आप लोग के लिए गेमिंग review रेडी करने का इस laptop के ऊपर एंड इसका इसके साथ आप डिसेंट गेमिंग कर सकते हो अगर आप बीगीनर गेमिंग हो जैसे कि पब जी लाइट खिलना चाहते हो या फिर यहां पर आप आप जो है दूसरा कोई यहां पर offline games केलना चाहते हो फॉतनाइट भी यहां आप ने हो फॉर्टनाइट शाय चल जाएगा और यहां हो जबलब देख नहीं कीक है अभी तक तो फ्रॉतनाइट स्थाएज चल जाएगा यहां पिब घी पीच hic I mean पब्सी लाइच यहां पर चल जाएगा तो यहां पर आपको at least two and a half hours to three hours तक का बैटरी वार्टाप अराम से प्रवाइट करवादेगा तो ओवराल यहां लाप्टाप जाए 34,000 रुपीज के रेंज में काफी एक बड़िया लाप्टाप है और यह उनके लिए काफी बड़िया रहने वाला है जिनको परफार्मस के साथ साथ एक अच्छा लुक्स भी चीए कॉलेज में या फिर ओफिस में ले जाने के लिए या ले जाने के लिए तो उन लोग के लिए यहां लाप्टाप बहुत ही बड़े रहने वाला है अगर आपको इसका फुल गेमिंग रिवियो देखना है जहां पर मैं सारके सारे मॉडन एंड थोड़ा बहुत ओल्ड गेम्स ट्राइकर हूंगा इस लाप्टाप में तो आप मे गपूँ क्याँ क्याँ कि अच्छाप णड़े लाप कि अच्छाप कर रिए लाप कर दोग्टापको इसाल कर देखने यहां पूले अच्छाप कर फटापको अचापको औरे वजब हुत